Managerial remuneration generally लोग अलग से इस चैप्टर को कराते नहीं हैं, वो जब financial statement of joint stock company का चैप्टर होता है तो उसमें दो मिनट पाँच मिनट का हल्का सा आपको इंट्रोडक्शन दे दिया जाता है कि Managerial Remuneration क्या है। मैंने आपको अलग से चैप्टर करवाया है, काफ़ी क्वेश्चंस करवाए थे इसमें, तो अब उसको हम रिवाइज कर लेते हैं। तो Managerial Remuneration का मतलब होता है मैनेजि-, Managerial पर्सन जो होते हैं directors, managing directors, manager, इनको जब हम प्रॉफिट देते हैं वो प्रॉफिट हम debit साइड में लिखते हैं पी and एल account में, ठीक है, above the line. और Remuneration जो दिया जाता है, हम फी भी देते हैं, मीटिंग of Board वगैरह के लिए monthly salary वगैरह भी देते हैं, तो ये सब यूज में आता है। तो आप इसको अनलिमिटेड ना दें, एक लिमिट बनाई है कि आपको अपने Managerial पर्सन को इतना ही मैक्सिमम Remuneration देना है, उससे ज़्यादा है तो आपको अलग-अलग प्रोसीजर फॉलो करने पड़ेंगे। तो Managerial Remuneration कैलकुलेट किया जाता है जनरली प्रॉफिट पर एक परसेंटेज के थ्रू। वेरियस सेक्शंस हैं 2013 Companies Act में जो इसके बारे में बताता है। Section 197 है जो हमें बताता है ओवरऑल मैक्सिमम Managerial Remuneration कितनी हो सकती है, प्रॉफिट होगा तो और प्रॉफिट नहीं होगा तो भी कितना हो सकता है, क्योंकि ये तो है ही नहीं कि अगर प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो आप Managerial Remuneration देंगे ही नहीं, तो देना तो होगा लेकिन मैक्सिमम कितना दे सकते हैं। तो अगर total managerial remuneration a public company अपने director को including managing director, whole time director and manager किसी भी financial year में 11% of net profit से ज़्यादा नहीं दे सकती, और वो जो प्रॉफिट निकाला जाएगा वो भी Section 198 है Companies Act में, उसके हिसाब से निकाला जाएगा। तो maximum is 11% of profit, और provided further that except with the approval of company in the general meeting, बिना जनरल मीटिंग में अप्रूवल के वो मैक्सिमम, मैक्सिमम कितना दे सकते हैं। अगर एक managing director है बिजनेस में, managing director तो एक ही हो सकता है, whole-time director एक से ज्यादा हो सकते हैं, तो ये लिखा है या तो एक managing director है या एक whole-time director है, दोनों नहीं है, या manager है।
तो या तो बिजनेस में एक managing director है या एक whole-time director है या एक manager है, तो उस इकलौते इंसान को आप 5% of net profit से ज़्यादा नहीं दे पाएंगे। और अगर एक से ज़्यादा है, दो तीन whole-time director है या managing director plus whole time director plus manager है, तो सबको मिलाकर 10% से ज़्यादा आप नहीं दे पाएंगे। तो सिंगल है, सिंगल है, एक ही बंदा है, manager या managing director या whole-time director, only one है, तो इसको मैक्सिमम आप दे पाएंगे 5% of profit. उसे मैं एडजस्टेड प्रॉफिट नाम दे देता हूँ, क्योंकि ये जो एडजस्टेड प्रॉफिट है ये अभी हम निकालना सीखने वाले हैं। और अगर ये मोर देन वन है तो मोर देन वन के केस में 10% मैक्सिमम फॉर ऑल, सबको मिलाकर 10% दिया जा सकता है, 10% of एडजस्टेड प्रॉफिट। अब हम बात करते हैं उन लोगों को जो managing director, whole-time director या manager नहीं है, इसका मतलब मैनेजरियल पर्सन है लेकिन ये नहीं है, तो उन्हें बोलते हैं पार्ट टाइम directors. तो जो पार्ट टाइम directors हैं उनको मैक्सिमम 1% दिया जा सकता है अगर whole-time director या managing director भी हैं, मतलब चाहे एक या एक से ज्यादा, अगर इनमें से कोई भी है, if any one और मोर, कोई एक या उससे ज्यादा है, तो पार्ट टाइम director को 1% मिलेगा maximum for all part time director whether one और मोर। तो पार्ट टाइम के लिए कंडीशन नहीं है कि पार्ट टाइम director एक होना चाहिए या दो, ये कंडीशन whole-time director के लिए। पार्ट टाइम director में ये कंडीशन नहीं है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि एक पार्ट टाइम director है तो 1 देंगे, एक से ज्यादा तो 3 देंगे। नहीं, पार्ट टाइम director एक हो, दो हो, 10 हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हम देखेंगे कोई manager, managing director या whole-time director है एक या एक से ज्यादा, तो इन्हें 1% मिलेगा। और नो managing director और manager और whole-time director है ही नहीं, तो इन्हें मिलेगा 3% maximum for all part time directors. तो पार्ट टाइम director को मिलेगा नहीं मिलेगा, ये इस बात पे डिपेंड करता है। इसके लिए मैंने ये सारी बातें आपको समझाई थी, मैं आपको एक अलग तरीके से समझा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ। वन manager और managing director और whole time director, तो इन्हें मिलेगा मैक्सिमम फाइव परसेंट, और इस सिचुएशन में पार्ट टाइम director को मिलेगा मैक्सिमम वन परसेंट। वन और मोर कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरी situation, case one, case two, more than one manager plus managing director plus whole time director, एक से ज़्यादा है तो इन्हें मिलेगा मैक्सिमम टेन परसेंट। किस चीज़ का? ये एडजस्टेड प्रॉफिट का maximum ten percent for all. और अगर पार्ट टाइम director भी हैं तो इनको मिलेगा maximum one percent for all, whether one और more. Case number three, no manager, managing director और whole time director, तो इन्हें तो कुछ मिलेगा ही नहीं, है ही नहीं, लेकिन पार्ट टाइम director वन और मोर हो उनको मिलेगा maximum three percent for all. तो ये पूरी कहानी है, इस पूरी कहानी को ध्यान से देखेंगे समझेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कितना देना है। तो सारा खेल इस बात पर डिपेंड करता है कि हमारा एडजस्टेड प्रॉफिट कैसे निकलेगा। तो ये एडजस्टेड प्रॉफिट निकालने के लिए हम लोगों को थोड़ा सा ध्यान देना होगा। पीजीपीपी का चैप्टर इनकम टैक्स में, उस पर भी थोड़ा सा अलाउड डिसअलाउड के हिसाब से। तो अगर प्रॉफिट होगा तो वो तो अभी हम देख लेंगे, लेकिन अगर हमारे पास प्रॉफिट ही नहीं है, मतलब कि हमारे पास loss आ गया, तो हम five percent, ten percent, three percent किस चीज का देंगे? तो यहाँ पर क्या सिचुएशन है कि अगर प्रॉफिट ही नहीं है या इनएडिक्वेट प्रॉफिट है, तो ऐसी सिचुएशन में हम देखेंगे capital कितनी है कंपनी की, इफेक्टिव capital. अगर वो नेगेटिव है या लेस देन फाइव करोड़ है तो सारे के सारे managerial person whether whole time part time सबको मिलाकर मैक्सिमम साठ लाख हो सकता है। अगर इफेक्टिव capital पाँच करोड़ से सौ करोड़ है तो एटी फोर लाख, सौ करोड़ से ढाई सौ करोड़ है वन करोड़ ट्वेंटी लाख, ढाई सौ करोड़ से ऊपर है one crore twenty lakh plus point zero one percent of effective capital which is more than two fifty crore. और एक और बात कि इसको हम बढ़ा सकते हैं, provided the remuneration in excess of the above limit may be paid if the resolution passed by the shareholder in special resolution. अगर स्पेशल रेजोल्यूशन पास किया जाए, मतलब थ्री फोर्थ मेजोरिटी से पास किया जाए, तो इस अमाउंट को भी बढ़ाया जा सकता है। अब इफेक्टिव Capital क्या होती है? तो इफेक्टिव Capital में आपको paid अप Capital लेना है, सिक्योरिटी प्रीमियम ऐड करना है, reserve and सरप्लस ऐड करना है, exclusive excluding revaluation reserve, profit for current year add करना है before remuneration, long term loans add करने हैं, इसमें से लेस करनी है investment, accumulated losses and preliminary expenses. तो ऐसा करने से आपके पास इफेक्टिव Capital आ जाएगी और उसके हिसाब से हम निकाल पाएंगे कि हमारा मैक्सिमम कितना Remuneration हो सकता है। जैसे क्वेश्चन नंबर वन है, यहाँ पर हमने इफेक्टिव Capital निकाला तो इफेक्टिव Capital आ गया हमारा ट्वेंटी नाइन फोर हंड्रेड। तो twenty nine four hundred in thousand से, तो इसके हिसाब से हमारा टू करोड़ नाइन्टी फोर लाख आया, which is up to five crore. तो इनको मैक्सिमम Remuneration सिक्स लाख सिक्सटी लाख दिया जा सकता है और हमने जो दिया है सिक्स लाख दिया है, which is within the limit. तो हम कहेंगे ये लिमिट के अंदर अंदर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये कुछ क्वेश्चंस है जहाँ पर हम लोगों को इफेक्टिव Capital के बेस पर निकालना होता है। अब दूसरा है कि अगर हमारे को Profit हो जाए तो हमें क्या करना पड़ेगा। तो Profit के केस में हमने देखा ही है कि मैक्सिमम Profit कैसे आएगा, तो आ, कैसे मैक्सिमम Remuneration आएगी, उसके लिए हमें Profit निकालना पड़ेगा। अब Profit कैसे निकाला जाएगा, तो हमारे पास एक होता है इनडायरेक्ट मेथड, हम net profit जो दे रखा है उसे लें, इसमें ऐड कर दें डिसअलाउड एक्सपेंसेस, क्योंकि जो एक्सपेंसेस अलाउ नहीं है वो ऐड बैक हो जाएंगे क्योंकि पहले लेस हो चुके थे, उन्हें हटाया जाएगा, और जो इनकम अलाउ नहीं है उन्हें लेस किया जाएगा। तो हमें चार चीजें पढ़नी है, अलाउड एक्सपेंसेस कौन से हैं, डिसअलाउड एक्सपेंसेस कौन से हैं, अलाउड इनकम कौन सी है, डिसअलाउड इनकम कौन सी है। अगर डायरेक्ट मेथड से करें तो अलाउड इनकम में से अलाउड एक्सपेंसेस लेस कर देंगे तो हमारे पास एडजस्टेड Profit आ जाएगा। तो हमें Section 198 के हिसाब से सीखना है कि क्या है allowed expenses, allowed income, disallowed expenses and disallowed income. तो पहले बात करते हैं कि credit shall be given for means आप इसे पी and एल के क्रेडिट में लिख सकते हैं, पी and एल के क्रेडिट में लिख सकते हैं, it means it is allowed, allowed income.
तो बिजनेस से रिलेटेड सभी इनकम अलाउड है, आप लिख सकते हैं, लेकिन फिर भी कुछ में कंफ्यूजन है कि हम इन चीज़ों को लिख सकते हैं या नहीं, उसके लिए सब्सिडी हमें गवर्नमेंट से मिलेगी तो वो अलाउड है, ठीक है। ट्रांसफ़र फीस मिलेगी, अलाउड है, लिख सकते हैं। interest ऑन इन्वेस्टमेंट अलाउड है, लिख सकते हैं, ग्रॉस होना चाहिए। Special rebate and normal operating revenue सब अलाउड है। डिसअलाउड क्या है, किसको आप नहीं लिख सकते हैं? तो डिसअलाउड क्या है, तो यहाँ पर डिसअलाउड इनकम क्या है जिसे पी एंड एल के क्रेडिट में नहीं लिखना। अगर इनको पी एंड एल के क्रेडिट में लिखा हुआ है तो आपको हटाना पड़ेगा, और अगर आपने इसे पी एंड एल के क्रेडिट में नहीं लिखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हटाने की जरूरत ही नहीं जब लिखा ही नहीं। तो यहाँ लिखा है जो भी सिक्योरिटी प्रीमियम मिलेगा आपको डिबेंचर या share इशू करने पे, वो नहीं लिखना है सिक्योरिटी प्रीमियम। वो बिल्कुल जेन्युइन बात है, क्योंकि जो सिक्योरिटी प्रीमियम है वो हम लिखते हैं बैलेंस sheet में, तो उसे पी एंड एल में क्यों लिखेंगे? तो अगर प्रीमियम में लिखा है तो उसे हटा, अगर इस प्रीमियम को पी एंड एल में लिखा है तो उसे हटा दीजिए। जब हम share को forfeit करते हैं तो forfeit करने पर उसको हम लोग reissue करते हैं। forfeit करके जब हम उसको reissue करते हैं तो जो उसके ऊपर प्रॉफिट होता है, हम ट्वेल्थ क्लास में सीखते हैं share के चैप्टर में कि हम उसे Capital reserve में ट्रांसफर करते हैं, ना कि पी एंड एल में। अगर हमने उसे पी एंड एल में ट्रांसफर कर दिया तो उसे हटाना पड़ेगा, डिसअलाउड करना पड़ेगा। कोई भी Capital नेचर का प्रॉफिट है किसी बिजनेस को खरीदने बेचने में हुआ है तो उसे भी हटाना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ लिखा है किसी फिक्स्ड एसेट को बेचा है कॉस्ट से ज़्यादा, तो सेलिंग प्राइस अगर वो कॉस्ट से भी ज़्यादा है तो वो हमारा हटा दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल हमारी किसी एसेट की डब्ल्यू डी वी है, तो अगर हमारी किसी भी एसेट की डब्ल्यू डी वी है फोर्टी थाउजेंड, कॉस्ट है सिक्सटी, तो अगर आपने इसे सेवेंटी में सिक्सटी सिक्स थाउजेंड में बेचा तो सिक्सटी से ऊपर कितना बेचा सिक्स थाउजेंड, वही Capital नेचर प्रॉफिट है, उसे ही हटाना पड़ेगा। Profit on sale of investment को हटाना पड़ेगा, अनपेड dividend को हटाना पड़ेगा, इनकम टैक्स रिफंड को हटाना पड़ेगा। ये सब इनडायरेक्ट डिसअलाउड इनकम है। अब हम बात करते हैं अलाउड एक्सपेंसेस क्या हैं, जिसे पी एंड एल में लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बिजनेस के सारे वर्किंग एक्सपेंसेस लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
इंपॉर्टेंट बात, अगर आप manager की Remuneration निकाल रहे हैं तो आप director की Remuneration लिख सकते हैं पी and एल में, लेकिन इसका उल्टा नहीं हो। मतलब अगर आप director की Remuneration निकाल रहे हैं तो manager की Remuneration नहीं लिख पाएंगे, वो अलाउ नहीं है, वो डिसअलाउड। लेकिन अगर आप manager की Remuneration निकाल रहे हैं तो director की Remuneration पी and एल में लिख सकते हैं, अलाउड। इसके अलावा bonus कमीशन जो हम अपने एम्प्लॉयज़ को दे रहे हैं, इनकम टैक्स एबनॉर्मल नेचर का है कोई, एनी टैक्स स्पेशल रीजन से लगाया गया है, interest on debentures, interest on loan, interest on loan again unsecured secured, expenses on repair maintenance, capital nature का ना हो, और हमने कोई चैरिटेबल फंड वगैरह में पैसा दिया है जो परमिशन हुआ है जनरल मीटिंग में और जिसका अमाउंट 5% of average profit और लास्ट 3 ईयर से ज़्यादा नहीं है, वो सब अलाउड है। डेप्रिसिएशन जो Section 123 of Companies Act के हिसाब से है, अलाउड है। नॉर्मल डेप्रिसिएशन अलाउड है। Loss on sale of asset allowed नहीं है। और इस, अ, इसके अलावा स्पेशल डेप्रिसिएशन, इनिशियल या डेवलपमेंट रिबेट reserve या इन्वेस्टमेंट अलाउंस reserve अलाउड नहीं है। ब्रॉड, अ, सॉरी, डेप्रिसिएशन अलाउड है और loss on sorry, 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 loss on sale of asset allowed है, loss on sale of asset allowed है, but special depreciation, initial depreciation और डेवलपमेंट रिबेट reserve अलाउड नहीं है, इन्वेस्टमेंट अलाउंस reserve अलाउड नहीं है, but loss on sale of asset allowed है। ठीक है, इसके अलावा ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेज अलाउड है, compensation on breach of contract allowed है, ब्रीच ऑफ लॉ अलाउड नहीं है, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट अलाउड है। इंश्योरेंस कमीशन अलाउड है अगर आपने बिजनेस से रिलेटेड इंश्योरेंस करवाया है किसी चीज़ का। बैड डेट्स अलाउड है, provision for bad debts allowed नहीं है, बैड डेट्स अलाउड है और director की फीस हमेशा अलाउड है, चाहे आप director की Remuneration निकालें या manager की Remuneration निकालें, क्योंकि director फीस को Managerial Remuneration नहीं माना जाता। कौन से खर्चे अलाउड नहीं है, डिसअलाउड एक्सपेंसेस, इन्हें आप पी and एल के डेबिट में नहीं लिख सकते हैं, लिखा है तो हटाना पड़ेगा, हटाने के लिए ऐड करना पड़ेगा। मतलब income tax, super tax, compensation paid voluntarily, capital nature losses, ex gratia payment, ये सब वही है जो इनकम टैक्स में भी पीजीपीपी में डिसअलाउड होते हैं। Personal expenses, illegal expenses, penalty on breach of law, expenses not related to current year, loss on long term sale of investment. इसका मतलब, इसका मतलब loss on sale of short term investment is allowed और loss on sale of asset भी अलाउड होता है।
कोई भी प्रोविजन बिना लाइबिलिटी के डिसअलाउड है, अप्रोप्रिएशन डिसअलाउड है, डायरेक्टर की Remuneration डायरेक्टर के लिए डिसअलाउड है, manager की Remuneration हमेशा डिसअलाउड है, स्पेशल इनिशियल डेप्रिसिएशन डिसअलाउड है, development rebate reserve, investment allowance reserve disallowed है, बट इनकम टैक्स के प्रोविजन के लिए पीजीपीपी में अलाउड होता है। Provision for bad debts disallowed है, इस बात का ध्यान रखिए। तो आप अपने, अ, जो है Remuneration, अ, प्रॉफिट निकालने के लिए हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट मेथड यूज कर सकते हैं। डायरेक्ट मेथड करेंगे तो जीपी में ऐड करेंगे अलाउड इनकम, लेस करेंगे अलाउड एक्सपेंसेस। जैसे कि हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4 है, यहाँ जीपी दिया हुआ है, तो मैंने डायरेक्ट मेथड से क्वेश्चन किया। आपकी इच्छा है, आप डायरेक्ट इनडायरेक्ट मेथड जो आपको अच्छा लगे आप उससे क्वेश्चन कर सकते हो। डायरेक्ट मेथड से किया, जो जो अलाउड इनकम थी सबको ऐड किया, जो जो अलाउड एक्सपेंसेस थे सबको लेस करा और पूछा हमसे कमेंट करिए क्या क्या आपको देना है। तो केवल एक manager होगा 5%, एक से ज़्यादा होंगे 10%, ओवरऑल मैक्सिमम 11%। पार्ट टाइम वाले को कितना देंगे वो भी बता देंगे, क्वेश्चन में पार्ट टाइम है नहीं। इनडायरेक्ट मेथड के लिए हम स्टार्टिंग करते हैं net profit से, जो है ग्यारह, अ, ग्यारह लाख माइनस ओपनिंग बैलेंस, तो वो हम, अ, स्टार्टिंग किया और जो सारे डिसअलाउड एक्सपेंसेस हैं एड बैक कर दिया, डिसअलाउड इनकम माइनस कर दिया, तो हमारा आंसर आ गया। आंसर सेम ही आएगा जो आपका सत्ताईस लाख तेरह हजार तीन दो सौ अड़तीस वही आएगा। तो इनडायरेक्ट मेथड ज़्यादा चलता है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना। तो ये है, अ, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए। जनरली लोग एक दो क्वेश्चन देते हैं आपको करने के लिए। मैंने इस चैप्टर के अंदर आपको प्रैक्टिस करने के लिए खूब क्वेश्चंस दिए हैं और काफ़ी क्वेश्चंस हैं आप लोगों को, ताकि एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना आए क्वेश्चन करते हुए। तो जहाँ इस चैप्टर को अलग से नहीं कराते और एक और दो क्वेश्चन कराते हैं, तो मैंने वहाँ पर आपको इसमें 20 क्वेश्चन के आसपास करवाए हैं। सेम मैंने सिचुएशन थी 20 से भी ज़्यादा, सेम सिचुएशन थी Profit और Loss prior to incorporation में, जहाँ पर लोग नहीं कराते हैं क्वेश्चंस, एक दो कराते हैं, वहाँ पर मैंने इतने कराए हैं। यहाँ पर आपको टैक्सेस और होल एक whole-time director का दूसरे पर बेस्ड है, वो सब इक्वेशन बनाकर क्वेश्चन करने होते हैं, वो भी सब इसमें मैंने आपको करवा रखे हैं। तो इस चैप्टर का भी रिवीजन करिए आप अच्छे से, और कोई भी डाउट होता है, कोई भी टेंशन होता है तो आप मेरे से पूछ।